नमस्कार दोस्तों, SG Classes के इस यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम लोग बात करने वाले हैं भारत के राष्ट्रपतियों के बारे में। जी हाँ, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। आज तक हमारे देश में जितने भी राष्ट्रपति रहे हैं उनको हम लोग क्रम से याद करने वाले हैं, वो भी एक अनोखी ट्रिक से। हंसते खेलते आपको ये सारे आज तक के जितने भी राष्ट्रपति हो चुके हैं, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि हमारे देश में अभी तक व्यक्तिगत रूप से चौदह व्यक्ति राष्ट्रपति बन चुके हैं। इस वीडियो की एक खास बात यह है दोस्तों कि ये केवल कंपटीशन लेवल की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों के लिए नहीं, बल्कि स्कूल में पढ़ने वाले विद्यार्थी जो हैं उनके लिए और बाकी सभी लोगों के लिए जो कि भारत के राष्ट्रपतियों को याद करना चाहते हैं एक से लेकर के चौदह तक, वो भी क्रम से, वो भी एक अनोखे ढंग से, उनके लिए एक रामबाण साबित होगा। तो हम लोग शुरू करते हैं दोस्तों, लेकिन उससे पहले मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा दोस्तों। और कमेंट बॉक्स में ये जरूर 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 बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और इसके बारे में और भी कोई आपको जानकारी चाहिए तो आप प्लीज़ मुझसे संपर्क कर सकते हैं दोस्तों। और साथ ही साथ मैं एक बात और कहना चाहूँगा आपको कि <clears throat> ये जो वीडियो मैंने आपके लिए बनाया है, इसी के इसी प्रकार के बहुत सारे वीडियो मैं आपके लिए लाने वाला हूँ, जिसमें ट्रिक्स के माध्यम से दिमाग का इस्तेमाल करते हुए हंसते खेलते हम लोग बहुत सारी चीज़ें याद करेंगे दोस्तों। तो शुरू करते हैं। जैसे भारत के राष्ट्रपति की मैं बात कर रहा हूँ, तो भारत के राष्ट्रपति को हमको ऐसे याद रखना है दोस्तों कि भारत का Rashtrapati Anuched संख्या बावन अर्थात संविधान के आर्टिकल नंबर बावन के अंतर्गत बनता है। तो इस अनुच्छेद संख्या बावन को हम कैसे याद रखेंगे, पहले एक छोटी सी बात मैं आपको बता देता हूँ। जैसे ये देखिए ताश के पत्ते आपको नजर आ रहे हैं, तो आपको पता होगा दोस्तों कि ताश के जो पत्ते होते हैं उनकी संख्या कितनी होती है, बावन। तो आपको बस इतनी सी बात ध्यान रखनी कि बावन के बावन पत्ते जिस व्यक्ति के हाथ में होते हैं, बावन के बावन पत्ते जिस व्यक्ति के हाथ में होते हैं, अर्थात सारी की सारी पावर जिस व्यक्ति के हाथ में होती है वो भारत का क्या कहलाता है, राष्ट्रपति कहलाता है। इसी तरह के कुछ इमेजेस और कुछ मेंटल लुक और कुछ अंक मैं आपको याद करवाने वाला हूं। पहले एक बार वो याद करते हैं, फिर भारत के राष्ट्रपतियों को बहुत अच्छे से हम लोग याद करेंगे। तो देखिए, जैसे मैंने आपको यहाँ पर बताया एक नंबर, एक नंबर पर क्या आता है दोस्तों, तो आपको ध्यान रखना है एक नंबर की इमेज, यानी एक नंबर जो है वो किसके जैसे दिखता है, एक नंबर दिखता है इस पेन के जैसे। तो एक नंबर पर आपको क्या ध्यान रखना है, पेन ध्यान रखना है। दो नंबर, दो नंबर पर आपको ध्यान रखना है बतख। जी हाँ दोस्तों, दो नंबर पर आपको बतख ध्यान में रखनी है, क्योंकि देखिए ये जो बतख है इसकी आकृति किसकी जैसे बनती है, दो नंबर की। तो दो नंबर पर आपको क्या ध्यान रखना है, बतख। तीन नंबर, तीन नंबर पर आपको क्या ध्यान रखना है दोस्तों, चश्मा। तो देखिए ये जो तीन नंबर है और इस तीन नंबर ये किसके जैसे दिखता है, चश्मे की जैसी। चार नंबर, चार नंबर पर आपको ध्यान रखना है कुर्सी। जी हाँ, तो ये जो कुर्सी आपको नजर आ रही है उसके पैर कितने हैं, तो कुर्सियों के पैरों की संख्या कितनी है, चार। तो चार नंबर पर आपको क्या ध्यान रखना है, कुर्सी।
पांच नंबर, पांच नंबर पर आपको ध्यान में रखना है दोस्तों हुक। जी हाँ, हुक, जिस पर हम लोग क्या टांगते हैं, पंखा यानी कि फैन टांगते हैं दोस्तों। तो पांच नंबर पर आपको क्या ध्यान रखना है, पांच नंबर पर आपको ध्यान में रखना है हुक। छह नंबर, छह नंबर पर आपको क्या ध्यान रखना है, हॉकी। जी हाँ, तो छह नंबर पर आप ध्यान रखेंगे हॉकी। तो हॉकी स्टिक आपने देखी होगी, उसकी आकृति कैसी होती है, छह नंबर की जैसी। उसके बाद बात करते हैं सात नंबर की। तो सात नंबर पर आपको क्या याद रखना है दोस्तों, झरना। जी हाँ, झरना कुछ इस तरीके से ऊपर से नीचे की तरफ गिरता है। आठ नंबर, आठ नंबर की बात करता हूं तो आठ नंबर की आकृति किसकी जैसी होती है दोस्तों, आठ नंबर की आकृति होती है डमरू की जैसी। नौ नंबर, नौ नंबर पर आपको क्या ध्यान रखना है, नौ नंबर पर आपको ध्यान में रखना है गुब्बारा। जी हाँ दोस्तों, तो ये गुब्बारा जो धागे से बंधा हुआ है इसकी आकृति किसकी जैसी, नौ नंबर की जैसी। उसके बाद में आपको ध्यान में रखना है बैट और बॉल। तो दस नंबर पर क्या ध्यान रखना है, एक तो बैट और उसके बाद में एक और क्या ध्यान रखना है, बॉल। तो दस नंबर पर क्या ध्यान रखना है, बैट और बॉल। उसके बाद में ग्यारह नंबर, तो ग्यारह नंबर पर आपको क्या ध्यान रखना है दोस्तों, ग्यारह नंबर पर आपको ध्यान में रखना है मिसाइल। जी हाँ दोस्तों, तो एक और एक ग्यारह। तो ये देखिए मिसाइल जो है वो कहाँ जा रही है, ये मिसाइल जो है ये ऊपर की तरफ जा रही है। तो एक और एक नंबर पर आपको क्या ध्यान रखना है, ग्यारह पर मिसाइल। बारह नंबर, और बारह नंबर पर आपको ध्यान में रखना है कोई ना कोई महिला। जी हाँ दोस्तों, तो बारह नंबर पर आपको ध्यान में रखना है कोई ना कोई महिला। तो बारह नंबर पर क्या याद रखना है, महिला। तेरह नंबर, तेरह नंबर किसकी जैसे दिखता है दोस्तों, तो तेरह नंबर दिखता है इस पी की तरह। तो आपको क्या ध्यान रखना है, ये एक नंबर और उसके बाद में आपने यहाँ पर बनाया तीन नंबर, तो ये क्या बन गया दोस्तों, पी बन गया। तो पी आपको ध्यान रखना है तेरह नंबर पर पी। और चौदह वर्ष में ध्यान रखना है, चौदह वर्ष का वनवास किसे मिला था, श्री राम को। तो चौदह पर आपको क्या ध्यान रखना है, वनवास ध्यान रखना है। तो आपको याद हुआ होगा दोस्तों, पर वापस से रिवाइज करते हैं फटाफट से। एक नंबर, एक नंबर पर क्या आता है दोस्तों, एक नंबर पर आता है पेन, बिल्कुल। दो नंबर, दो नंबर की आकृति किसकी जैसी बताई थी, दो नंबर की आकृति बतख। तीन नंबर, तीन नंबर की आकृति किसकी जैसी बताई थी, जी हाँ चश्मा। चार नंबर पर क्या बताया था दोस्तों, चार नंबर पर कुर्सी। पांच नंबर, पांच नंबर की आकृति किसकी जैसी, हुक की जैसी, जिस पर हम क्या टांगते हैं, फैन। छह नंबर, छह नंबर पर क्या याद रखना था, छह नंबर की आकृति हॉकी स्टिक। सात नंबर पर क्या था, सात नंबर पर था झरना। आठ नंबर, आठ नंबर पर दोस्तों डमरू। नौ नंबर, जी हाँ नौ नंबर पर गुब्बारा। दस नंबर बैट और बॉल। ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर पर आपको क्या याद रखना था, मिसाइल। बारह नंबर की आकृति या बारह नंबर पर आपको क्या ध्यान रखना था, एक महिला। तेरह नंबर, तेरह नंबर की आकृति किसकी जैसे बताई थी, पी की जैसी। और चौदह वर्ष का वनवास किसको हुआ था, श्री राम को। अब हम लोग इन्हीं चौदह अंकों, इन चौदह इमेजेस के माध्यम से भारत के राष्ट्रपति याद करने वाले हैं। एक नंबर, एक नंबर की आकृति किसकी जैसी, पेन की जैसी। तो हमारे देश के जो पहले राष्ट्रपति थे वो याद रखिएगा हमेशा अपने पास में क्या रखते थे, पेन रखते थे। जी हाँ, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हमारे देश के पहले राष्ट्रपति जो हमेशा अपने पास में क्या रखते थे, पेन। तो पहले राष्ट्रपति कौन, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। दूसरे नंबर, दूसरे नंबर पर आपको ध्यान रखना है सर्वपल्ली राधा कृष्णन। जी हाँ, दो नंबर। तो दो नंबर पर आपको याद कैसे रखेंगे आप इसको कि दो नंबर यानी कि बतख, और बतख किसकी तस्वीर में होती है? राधा कृष्ण की तस्वीर जब कभी भी आप देखोगे तो उसमें हो सकता है नदियां और झरना आपको नजर आए, और उन नदियों में आपको क्या नजर आएगी? बतख। तो बतख से आप क्या देखेंगे, ध्यान रखेंगे? राधा कृष्णन, यानी सर्वपल्ली राधा कृष्णन। तीन नंबर, तीन नंबर पर आपको ध्यान में रखना है चश्मा, और चश्मा हमेशा कौन लगा के रखते थे? जाकिर हुसैन। जाकिर हुसैन हमेशा क्या करते थे? चश्मा लगा के रखते थे। उसके बाद में चार नंबर, चार नंबर पर क्या आता है दोस्तों? कुर्सी। कुर्सी यानी कि चेयर, तो ध्यान रखिएगा वीवी गिरी। तो आप ऐसे याद रखिएगा बीवी गिरी, और बीवी किससे गिरी? कुर्सी से गिरी। पांच नंबर, पांच नंबर पर क्या आता है दोस्तों? पांच नंबर पर आता है हुक, और हुक पर हम क्या टांगते हैं? फैन, यानी कि फैन की स्पेलिंग किससे शुरू होती है? एफ से। तो यहाँ पर जो राष्ट्रपति होंगे उनकी स्पेलिंग भी शुरू होगी एफ से, यानी फखरुद्दीन अली अहमद। छह नंबर, छह नंबर की आकृति किसकी जैसे बताई थी? जी हाँ, छह नंबर हॉकी। तो याद रखिएगा कि दो दोस्त हैं, एक का नाम है नीलम और एक का नाम है संजीव। दोनों हॉकी खेलने के लिए हमेशा क्या रहते हैं? रेडी रहते हैं। तो नीलम संजीव रेडी, हमेशा रेडी रहते हैं। सात नंबर, सात नंबर पर क्या आता है दोस्तों? झरना। तो ध्यान रखिएगा झरने पर नहाने जाते हैं सरदार जी। तो ध्यान रखिएगा हमारे देश के सबसे पहले सरदार या सिख राष्ट्रपति कौन थे? ज्ञानी जैल सिंह। आठ नंबर की बात करता हूँ, आठ नंबर पर क्या याद किया था आपने? डमरू। तो डमरू किसके पास होता है? शिव जी के पास। और शिव जी डमरू बजाकर क्या दूर कर देते हैं? तो ध्यान रखिएगा शिव जी डमरू बजाकर हमारे संकट दूर कर देते हैं दोस्तों। तो संकट से एक नाम ध्यान रखिएगा वेंकट, तो आर वेंकट रमन, आर वेंकट रमन। नौ नंबर, नौ नंबर पर आपने याद किया था गुब्बारा। तो ध्यान रखिएगा गुब्बारा जो होता है ना साहब, वो शांति का प्रतीक होता है। पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी पर गुब्बारे उड़ाए जाते हैं तो वो शांति का, दयालुता का प्रतीक होता है। तो आपको याद रखना है दयालु से आपको एक नाम ध्यान रखना है दयाल, और वो है शंकर दयाल शर्मा, शंकर दयाल शर्मा। दस नंबर पर बैट और बॉल, बैट और बॉल का मतलब क्रिकेट। आपने एक नाम सुना होगा क्रिकेट में सुनील नारायण का। जी हाँ, तो नारायण क्रिकेट खेलता है, तो नारायण से आपको ध्यान रखना है के आर नारायणन, के आर नारायणन। ग्यारह नंबर पर मिसाइल, और मिसाइल से मिसाइल मैन कौन दोस्तों? डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम साहब। जी हाँ, बारह नंबर पर, बारह नंबर पर आपको क्या ध्यान रखना है? तो महिला ध्यान रखनी थी, और महिला आज तक हमारे देश में केवल एक ही राष्ट्रपति बनी है और उनका नाम है प्रतिभा पाटिल। श्रीमती प्रतिभा पाटिल बारहवें नंबर की व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति रही हैं दोस्तों। तेरह नंबर की बात करता हूँ, तेरह नंबर पर हमने बात की थी कि पी बनता है, तो पी से आप ध्यान रखेंगे, पी से प्रणब मुखर्जी, पी से क्या ध्यान रखेंगे? प्रणब मुखर्जी। और उसके बाद में चौदह वर्ष का वनवास किसको हुआ था? श्री राम को हुआ था, तो यहाँ पर श्री रामनाथ कोविंद। तो ये चौदह राष्ट्रपति दोस्तों आपको याद हो चुके हैं। आपकी छोटी सी जानकारी के लिए एक और बात बता देता हूँ कि हमारे देश में इनके अतिरिक्त कुछ एक्टिंग प्रेसिडेंट या अर्थात कार्यवाहक राष्ट्रपति भी रहे हैं, जिनमें सबसे पहला नाम आता है वीवी गिरी का, फिर मोहम्मद हिदायतुल्लाह का, और फिर नाम आता है बी डी जत्ती का दोस्तों। तो आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं, वी एम बी एक्टिंग प्रेसिडेंट थे, वी एम बी एक्टिंग प्रेसिडेंट थे हमारे देश के। तो दोस्तों ये थे हमारे देश के राष्ट्रपति जो आपने क्रम से याद किए। फिर से एक बार कह रहा हूं कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर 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 बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।